Hello friends, welcome to my channel. आज हम Angrakha pattern umbrella cut kurti की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने थ्री मीटर फैब्रिक लिया है, ये कॉटन का है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और टॉप पार्ट की लेंथ मैंने ली है फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच। अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करना है और हल्का सा राउंड शेप दे देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। अभी बैक नेक के लिए हम राउंड शेप दे देंगे और फ्रंट नेक के लिए हम कर्व वी शेप देंगे। इस तरह से इसे शेप दे देना है। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख लेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे और इस पे हम Angrakha पैटर्न ड्रॉ करेंगे। तो लेफ़्ट वाली साइड में हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे। देखिए यहाँ पर हमें वन इंच पे मार्क कर लेना है और इस पॉइंट को हमें नेक वाले पॉइंट से जोड़ देना है कर्व शेप में। तो इस तरह से हम इसे जोड़ देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे यहाँ से।
तो अभी देखिए इस पार्ट की हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो इस पार्ट को अभी हम हटा देंगे। और ये जो हमारा पार्ट है इसी शेप का हम एक और पीस कट कर लेंगे। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक लिया है और इसके ऊपर हमें इस पार्ट को उल्टा रख देना है। यहाँ पर दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। ये देखिए सीधी साइड अंदर की तरफ रखी है, उसके बाद हमें इसी शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इसे ओपन करेंगे तो राइट वाला पार्ट हमारा लेफ़्ट वाले पार्ट के ऊपर हमें ओवरलैप कर लेना है। अभी यहाँ पर हम सेंटर पे एक कट लगा लेंगे। तो इस तरह से पकड़ते हुए हमें सेंटर में एक कट लगा लेना है। अभी यहाँ पर सेंटर से फोर इंच पर हम मार्क करेंगे और इस निशान को हम सीधा एक्सटेंड कर देंगे ऊपर तक। और अभी हम इसकी यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो हमें सिर्फ ऊपर वाला पार्ट ही कट करना है। तो देखिए इस तरह से हमारा फ्रंट का पार्ट आएगा। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड हमने लिया है 8.5 इंच का, जितना आपका आर्म होल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने 15 इंच ली है। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच पर मार्क कर लेंगे और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। अभी यहाँ पर हम स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी हम यहाँ पर एक कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करेंगे और यहाँ पर स्लीव की दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स हैं। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है। अभी एक कॉर्नर से उठाते हुए हमें इसे ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है।
इस तरह से अच्छे से फोल्ड करना है, बीच में कोई भी सिलवट ना रहे। तो यहाँ पर देखिए हमने फोल्ड कर लिया है, ये हमारी ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। अभी जो हमने टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर रखेंगे। यहाँ पर इसे एडजस्ट करना है और यहाँ पर कमर का निशान लगा लेना है। अभी हम बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी फाइव इंच। तो यहाँ पर थर्टी फाइव इंच पर मार्क कर लेना है और इंची टेप को सरकाते हुए हमें पूरे में थर्टी फाइव इंच पर मार्क कर लेना है और इन सारे पॉइंट्स को जोड़ देना है राउंड में। अभी हम इसकी यहाँ से और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। तो अभी मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो ये हमारे बॉटम पार्ट के दो पार्ट्स हैं और बॉटम पार्ट का घेरा भी बहुत अच्छा आया है। ये देखिए। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो सबसे पहले हम फ्रंट का पार्ट रेडी करेंगे। तो फ्रंट के दोनों पार्ट्स को हमें सेपरेट कर लेना है और यहाँ पर हमने क्रॉस स्ट्रिप ली है, तिरछी पट्टी, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पर हम किनारे से सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को यहाँ पर अटैच कर लिया है। अभी हम यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और उसके बाद यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगा लेंगे और सेम इसी तरह से दूसरे साइड की स्ट्रिप में भी हम यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इस स्ट्रिप को भी हम अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। इस तरह से हमने टॉप स्टिच लगा लिया है। अभी हमारा राइट वाला पार्ट हमें लेफ़्ट वाले पार्ट के ऊपर ओवरलैप कर लेना है। यहाँ पर हमें सेंटर से सेंटर को मिला लेना है अच्छे से और उसके बाद यहाँ पर इन दोनों पार्ट्स को हम यहाँ से अटैच कर लेंगे, स्टिच कर देंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी हम यहाँ पर पोटली बटन्स लगाएंगे। तो इस तरह से हमने कॉन्ट्रास्ट कलर में पोटली बटन्स बनाए हैं, इसे हम इसके अंदर रखेंगे। थोड़ी-थोड़ी गैप से हम इसे लगाते हुए यहाँ पर स्टिच कर लेंगे।
तो इस तरह से हमने पोटली बटन्स को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट रेडी है। अभी हम बैक का पार्ट लेंगे। तो बैक नेक बनाने के लिए हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है। अभी हम यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को अंदर की तरफ़ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी हम स्लीव में पैटर्न बनाएँगे तो ये हमने एक साइड का स्लीव लिया है और ये हमने यहाँ पर स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने 2.5 इंच ली है और लेंथ ली है 7 इंच। अभी स्ट्रिप के ऊपर हमें 6 इंच पर मार्क कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। सेंटर में हमें लाइन ड्रा कर लेनी है और जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक ही हम लाइन ड्रा करेंगे। अभी हम इस स्ट्रिप को स्लीव के ऊपर रखेंगे। सेंटर में ही रखना है हमें और उल्टा रख देना है स्ट्रिप को। सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए रखना है और जहाँ पर हमने लाइन बनाई है उसके बिल्कुल साइड से हमें सिलाई लगा देनी है वी बनाते हुए। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी हम यहाँ पर कट लगा लेंगे। ध्यान देना है कि हमारी सिलाई ना कटे। उसके बाद हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न कर देंगे। तो इस तरह से ये हमारा स्लिट बन जाएगा स्लीव में। और यहाँ से हम फोर इंच पर मार्क कर लेंगे। दोनों साइड में फोर इंच पर मार्क कर लेना है। अभी ये वाला जो हमारा साइड है स्लीव्स का, वो हमारा फ्रंट की तरफ़ आएगा। तो यहाँ पर हम फ्रंट का एफ़ मार्क कर लेंगे। और उसके बाद हमने एक और स्ट्रिप ली है तो इस स्ट्रिप को हम स्लीव्स के अंदर रखेंगे। और जो हमारा स्लीट है, बिल्कुल उसके बीच में ही हमें रखना है स्ट्रिप को। और ये जो हमारा फ्रंट का साइड है, उसे हमें सबसे पहले स्टिच कर लेना है। और एक्स्ट्रा स्ट्रिप को हम नीचे से फोल्ड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी हमारा जो दूसरा वाला पार्ट है, उसे हम स्ट्रिप के ऊपर रखेंगे। और यहाँ पर हम पोटली बटन्स लगाएँगे। तो उस पोटली बटन को इसके अंदर रखना है और थोड़ी थोड़ी गैप से हमें इसे स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से पोटली बटन्स का जो मुँह रहेगा वो हमारा फ्रंट की तरफ़ आएगा।
तो इस तरह से हमने पोटली बटन्स यहाँ पे लगा लिए हैं। अभी स्लीव के बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो देखिए हमने इस तरह से स्लीव के बॉटम को फोल्ड कर लिया है और इसी तरह से हमने दूसरा स्लीव भी बना लिया है। अभी हम शोल्डर पे स्लीव को अटैच करेंगे तो स्लीव को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और इस तरह से हम इसे स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से दूसरा स्लीव भी हम अटैच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देना है और सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है। इसी तरह से बैक पार्ट के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को भी अटैच कर लेना है। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। उसके बाद हम इसे उल्टा करके साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है।